हेलो गाइस, मैं अपनी मम्मी के घर आई हूँ और ये मेरा घर दिखाई दे रहा है ऊपर और ये सरसों का खेत है और यहाँ पे मैं ना अपने बेटे के साथ बैठी हूँ यहाँ पे। और ये हमने प्याज लगाए मेरे भाभी ने, मेरी मम्मी ने। और अभी आपको मैं दिखाती हूँ अपनी मम्मी का घर। ये हम धूप में बैठे हुए बाहर, धूप लग रही है आँखों में ना। और मेरे भाभी जी यहाँ पे घास निकाल रहे हैं। अभी आपको मैं बैक कैमरे से दिखाती हूँ। ये निकाला इन्होंने घास यहाँ पे गाय के लिए। और उधर रखा हुआ अचार के डब्बे धूप में। इन्होंने अचार डाला हुआ गलगल खट्टे वाला होता है जो, और अदरक का और लहसुन का अचार। और उधर मेरी मम्मी ने कपड़े धोए थे भी, वो डाले सूखने के लिए। और इधर बादल ऐसे लग रहे हैं जैसे कि ना वो होता है ना बर्फ के गोले जैसे, बर्फ। बहुत ही प्यारा मौसम है, बादल इकट्ठे हो रहे हैं, बारिश का मौसम बनने वाला है और आज शिवरात्रि है, तो आज हो सकता है कि आज बारिश हो। और गाइस आपको शिवरात्रि की बहुत बहुत बधाई हो। और सभी ने फास्ट रखे होंगे अब भगवान के नाम से, शिव शिव जी भगवान के नाम से। तो मैं सभी से भगवान से भी दुआ करती हूँ कि आपके सभी की मनोकामना पूरी हो, लंबी उम्र हो, हर खुशी आप सभी को मिले। और हमेशा आपके साथ हूँ, आपको सपोर्ट करूँगी और आप भी प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें। और मेरे फ़ोन में आजकल ऐसी दिक्कत होती है जैसे कि किसी की एलबी में मैं जाती हूँ तो मेरे मतलब मैसेज हल हाइड हो जाते हैं, कोई मैसेज नहीं दिखाई देते और मैं बहुत परेशान हो चुकी हूँ इस बात से। और मेरी मम्मी भी आए हैं, कुछ लेके आए हैं खाने को, केले केले लेके आए हैं और आप भी खा लें। ले मामी को दे,
मामी।
एक मामी को दे दे।
लो।
हाँ। मम्मी मेरे जो खट्टे होते हैं, इसके छिलके निकाल रहे हैं। और अब मैं इसके जल्दी जल्दी से आपको बता देती हूँ ये कैसे बनाया है। और पहले इसका छिलका निकाला है, वॉश करके छिलका निकाला है, फिर धनिया साइड में काट के रखा हुआ है और फिर इसकी कटिंग करेंगे। और ये उल्टे इसलिए रख रहे हैं कि इसमें हवा नहीं लगनी चाहिए, अगर इसमें हवा लग जाती है तो ये कड़वे हो जाते हैं, इसलिए उल्टा करके रख रहे हैं। इसमें जो रस है ज़्यादा निकाल दिया, निकाल देंगे पेल के इसको। अगर इसमें ज़्यादा हम रस रखेंगे तो इसकी तबीयत भी ख़राब हो जाती है ज़्यादा, किसी को सूट नहीं करता, इसलिए इसका रस ज़्यादा निकाल देंगे। और ये जब जैसे तेज़ धूप पड़ती है तब इसको धूप में बैठकर हम ऐसे ही खाते हैं। इसमें शक्कर मिला के और चाट मसाला भी मिला सकते हैं अगर है आपके पास, और मिर्च है, नमक है, पर हमारे पास बस यही शक्कर था, मिर्च और नमक और हरा धनिया। और इसमें मेरे बेटे के लिए अलग से निकाला था खाने के लिए, क्योंकि ये मिर्च नहीं खाता। और मैं यहाँ पे साथ में ही बैठी थी चेयर पे। तो आपको कैसी लगी ये रेसिपी प्लीज़ मुझे बताएँ। अम्मी थोड़े से अलग निकाल दो उसको। तेन खानी मिर्चे? उसको निकाल दो लगी फिर डालना। बस बस बस। बस अब पा। अम्मी अब नहीं पा मीठा।
बस इतना बहुत है।
आओ बस।
रिंकू को।
आओ बस।
लो जी, चाट खाने आ जाओ। लो जी, चाट खा लो। आप भी खा लो, सब खा लो। चाट अच्छी है, खट्टी मीठी। बहुत अच्छी होती है आजकल, खाने पड़ती है ना। ये मौसम जो है ना, खट्टे का होता है आजकल।